जय हिंद ABC coaching YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में क्लास टेंथ सब्जेक्ट इंग्लिश के मोस्ट इंपॉर्टेंट वीवीआई Objective और Subjective Question देखने वाले हैं, जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो इस वीडियो को आप लोग शुरू से लेकर अंत तक देखेंगे और इस वीडियो में Objective और Subjective जितने भी क्वेश्चन मैं आपको बताने वाला हूँ उन सभी को आप लोग एग्जाम से पहले अच्छे से रिविजन कर लीजिएगा, क्योंकि कई सारे क्वेश्चन डायरेक्ट आपके बोर्ड एग्जाम में टच होने वाला है, लड़ने वाला है। ठीक है, और बच्चों आप सभी से रिक्वेस्ट है चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें।
क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन दिया गया है, the read the passage given below and choose the correct option to answer the question, यानी कहता है इस गद्यांश को पढ़ते हुए इसको आंसर बताना है। ठीक है, तो देखिए गद्यांश क्या दिया है, valley of flower is a national park in Uttarakhand India. तो आप दोस्तों इस गद्यांश को आप लोग अच्छे से पढ़ लेना, इसका मैं डायरेक्ट आंसर बता देता हूँ। तो देखिए सबसे पहला सवाल दिया गया है, पहला प्रश्न है the valley of flower in is in, यानी कि द वैली ऑफ फ्लावर जो है कहाँ पर है, तो ये उत्तराखंड में, क्योंकि हम लोगों ने पैसेज में पहले ही फर्स्ट लाइन में फर्स्ट एरो में ही हम लोगों ने पढ़ा है। तो ये इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा उत्तराखंड। इसको अच्छे से जो है नोट कर लीजिए। और दोस्तों आपने अभी तक जो है मॉडल पेपर को प्रिंट नहीं करवाया है तो उसको जो है प्रिंट ज़रूर करवा लीजिएगा। मैं नहीं कहता हूँ कि आप लोग पीडीएफ से नहीं पढ़ते हैं, तो पीडीएफ से भी पढ़िए, लेकिन मॉडल पेपर को अगर प्रिंट करा कर पढ़ते हैं तो ये काफ़ी ज़्यादा आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगा और आपको तैयारी जो है काफ़ी बेहतर रहेगी। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, why is why is this valley famous for, यानी कि वैली जो है uh, किस लिए, किसके लिए जो है फेमस है, तो इसका आंसर क्या जाए एप्लियन फ्लावर, जो कि ऑप्शन नंबर डी में इसका सही आंसर दिया हुआ है। ठीक है, क्योंकि आप गद्यांश पढ़ेंगे इसका ऑलरेडी आप लोगों को पता चल जाएगा कि इसके लिए फेमस था, तो एप्लियन फ्लावर के लिए। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन तीन नंबर दिया गया है, why this valley is a world heritage seat, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा बोथ ए एंड बी, यानी कि because of its pristine beauty and because of the mystical surrounding surroundings, तो ये दोनों जो है इसका सही आंसर होगा, इसलिए ऑप्शन सी जो है इसका सही आंसर होगा। ठीक है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, इसको अच्छे से कॉपी में नोट कर लें। अगला क्वेश्चन चौथा नंबर दिया है, the visitor have to stay in Ghangaria because, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा बोथ बी एंड सी, यानी कि one can not stay at the valley of flowers, Ghangaria is an ideal place to relax and sleep. तो ऑप्शन नंबर जो है डी इसका सही आंसर होगा बी और सी। ठीक है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन पांचवा नंबर दिया है कि when does the valley of flower open for the visitor, यानी कि वैली का फ्लावर जो है पर्यटकों के लिए कब खुलता है, ओपन होता है, तो इसका आंसर जाएगा फर्स्ट जून को। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया गया है, which world meaning divided into separated parts. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है बी इसका सही आंसर होगा, बुफ्रिकेटेड। ठीक है, तो इसको अच्छे से जो है कॉपी में याद कर लें, ऑप्शन बी जो इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखिए सातवां नंबर दिया गया है, the anthem of ripple is, यानी कि रिपल का जो है अपोजिट वर्ड बताना है, तो इसका आंसर हो जाएगा रिलैक्स, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल आठवां नंबर है, valley of flower is a national park in Uttarakhand India, the above sentence is in, यानी कहता है यह जो, अ, पंक-, ये वाक्य दिया गया है यह कौन सी वाक्य है, तो दोस्तों यह एक सिंपल प्रेजेंट है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि इसका हेल्पिंग वर्ब जो है इज का प्रयोग किया गया है, इसलिए दोस्तों यह जो है सिंपल प्रेजेंट होगा। ठीक है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे दिया गया है, choose the correct option given in the question 19 to 14 and complete the letter given below, यानी कि दोस्तों यहाँ पे जो लेटर दिया गया है इसको आपको पढ़ते हुए इसको अच्छे से फिल करना है। तो देखिए सबसे पहला दिया है old H B road Kokar Ranchi, 17 November 2020। उसके बाद दोस्तों अगर हम किसी को पत्र लिखते हैं तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, प्रिय का प्रयोग करते हैं, यानी कि डियर का प्रयोग करते हैं। यहाँ आप लिखेंगे dear, dear Aman I am very happy, यहाँ लिखेंगे very happy to know that, uh, have got first position in the, uh, 10th board, we are very happy to find, यहाँ पे लिखेंगे फाइंड एफ आई एन, ठीक है, यहाँ पे याद रखिएगा इसको हम क्या लिखेंगे, uh, very happy to find your name in the merit list, the, uh, dedication and hard work has. उसके बाद यहाँ पे देखिए देखिए दोस्तों बारहवां नंबर लिखेंगे क्राउडेड, ठीक है, C R O W E D crowded with success, your success, uh, encourage in cause encourage me and give me impression, I am very proud of you, hope you will get similar success in future also, your lovely, uh, या लविंग फ्रेंड। तो यहाँ पे लिखेंगे योर लविंग फ्रेंड अमित, यहाँ पे दिया हुआ है। ठीक है, इस तरह से दोस्तों 9 10 11 12 13 13 14 का सभी का मैं आंसर बता दिया हूँ। आप इसी तरह से जो है आप फिल कर लीजिएगा, कॉपी में नोट कर लीजिएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, 14 तक तो मैंने बता चुका है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे 15 नंबर दिया है, उससे पहले लिखा है कि choose the correct option and answer the following sentence. ठीक है, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो है पूछा गया है पाँच, अ, पंद्रह का, the children are making noise in the class, the sentence is in, यानी कहता है बच्चे जो है वर्ग में शोरगुल कर रहा है, तो शोरगुल कर रहा है तो यहाँ पे रहा है रही का प्रयोग हो रहा है, यानी कंटिन्यूस का हो रहा है, और ये क्या है, एक प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस है। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया है the the passive voice of, यानी कि यह जो है पैसिव वॉइस बनाना है, तो mister Sharma is making a film, यानी कि मिस्टर शर्मा जो है एक फिल्म बना रहा है, इसको पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करना है। तो दोस्तों सबसे पहले ध्यान दीजिए, जो Objective है उसको हम Subjective में बदल देते हैं, और जो Subjective होता है वो उसको हम Objective में चेंज करके जो है, और यहाँ पे देखेंगे हेल्पिंग वर्ब क्या है, यहाँ पे आई इज है और I N G का प्रयोग किया गया है, तो I N G में क्या हो जाएगा, इज तो रहेगा लेकिन यहाँ पे बीइंग का प्रयोग हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, a film is being made by mister Sharma. तो ऑप्शन ए जो इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल 17 नंबर दिया है, the passive voice of who wrote this book. तो दोस्तों इसका आंसर क्या होगा, देखिए सबसे पहले आप समझिएगा दोस्तों, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मैंने आपको पहले बताया था कि नरेशन हो गया, पैसिव वॉइस हो गया और आपका मॉडल्स हो गया, उन सभी को आप लोग अच्छे से जो है याद रख लीजिएगा, क्योंकि वो बोर्ड की परीक्षा में 100% जो है पूछे जाते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे 17 नंबर दिया था, the passive voice of who wrote this book, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो by whom was this book written हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, और 17 का ऑप्शन क्या था, सी सही था, ठीक है। अगला क्वेश्चन 18 नंबर दिया है, look that man, uh, dash to open the door of your house. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा आर ट्राइंग, ठीक है, आर ट्राइंग नहीं इज ट्राइंग होगा, तो इज ट्राइंग टू ओपन, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर जो है इसका बी सही आंसर होगा, इज ट्राइंग 18 का। अगला क्वेश्चन 19 नंबर है, the modal verb in I ask him if I dash send him, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, कुल्ड हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन 20 नंबर दिया है, देखिए प्रैक्टिकल, ठीक है, यहाँ पे देखिए, चलिए मैं आपको यहाँ पे अच्छे से दिखाऊंगा। देखिए, अ, 20 नंबर क्या दिया है, अ, प्रैक्टिस है ना, प्रैक्टिस ए, अ, मैन परफेक्ट। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जरा ध्यान दीजिएगा, प्रैक्टिस ए मैन परफेक्ट है, तो यहाँ पे ए मैन जो है एक, अ, सिंगुलर का प्रयोग कर रहा है, ठीक है। साथ ही दोस्तों आप ध्यान देंगे, ये सेंटेंस आप लोगों को पता होगा कि पिछले प्रीवियस ईयर में भी पूछा गया था, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, प्रैक्टिस मेक्स हो जाएगा, ठीक है, एम ए की एस हो जाएगा, मेक्स, तो ऑप्शन बी में दिया हुआ था, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन 21 नंबर दिया है, I dash, uh, French this day, तो क्या हो जाएगा, I am learning, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा, I am learning French this day, अग-, अ, this day होगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, look she, she is the girl dash stood first in her class, तो इसका आंसर होगा हुम, ठीक है, हु हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन दिया है, read the passage given below and choose the correct option to answer the question, यानी कि दोस्तों यह जो गद्यांश दिया गया है उसको आप लोगों को अच्छे से पढ़ लेना है, ठीक है, इसको अच्छा आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा और इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन दिया गया उसको आप लोगों को यहाँ पे आंसर बताना है, ठीक है। देखिए सबसे पहला सवाल, देखिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, यह जो, अ, गद्यांश दिया गया है ना, तो यह गद्यांश ए लेटर टू गॉड से लिया गया है, यानी कि लेंचो वाला चैप्टर से लिया गया है। पहला जो चैप्टर है उसमें पहला क्वेश्चन दिया गया है, who is the, who is he in the first line, यानी कि यह जो पंक्ति है ना, ये किस चैप्टर से दिया गया है, कौन से पंक्ति, किस चैप्टर से, तो ए लेटर टू गॉड से है, यानी कि जिसका लेंचो से है, ठीक है। ये कौन है, लेंचो है इन दिस फर्स्ट लाइन, यहाँ पे दिया है on the people right table he started right it must, uh, wrinkling of the brow crows by, uh, by the effort he had to make an express his ideas. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा, who is, who is he in the first line. तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा लेंचो, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बताया लेंचो रिलेटेड से जो है ये दिया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे चौबीस नंबर दिया है, how much money did rich Lencho. दोस्तों आपको मैंने बताया था कि आपको यहाँ पे जो है लेंचो जो है भगवान से यानी कि गॉड से जो है एक सौ पैसे की मांग करती है, लेकिन सभी एम्प्लॉयज़ यानी कि डाकिया, डाकिया मिलकर जो है उसको मात्र सत्तर, सत्तर पैसा ही वहाँ पे उपलब्ध करा पाती है। तो यहाँ पे इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सेवेंटी पैसा। ठीक है, अगला क्वेश्चन पच्चीस नंबर दिया है, what does the phrase bunch of crook man. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, पच्चीस का हो जाएगा option number A, group of dishonest people, option number A इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन छब्बीस नंबर दिया है, choose the correct option and the following, वही दिया गया। उसके बाद यहाँ क्वेश्चन देखें, छब्बीस नंबर दिया है, who is the author for of author of from the diary of Anne Frank. अच्छा ये जो है ना the diary Frank, Anne Frank के चैप्टर से जो है ये दिया गया द हंड्रेड ड्रेसेस वाला। ठीक है, तो यहाँ पे क्वेश्चन ये पूछा गया है हु इज़ द ऑथर, तो ये जो है ना इसका लेखक कौन है। तो दोस्तों मैंने आपको पहले बताया था कि आपकी जो है चाहे वो अंग्रेजी की हो या हिंदी के है, उसका जो है पोएम यानी कविता और कहानी, उनका जो है रचनाकार का नाम जो है आप लोग याद कीजिएगा, क्योंकि रचनाकार वाला जो है ना ये हंड्रेड परसेंट पूछा ही जाता है। तो दोस्तों इसका आंसर क्या हो जाएगा, एनी फ्रैंक। ठीक है, तो ये क्योंकि है the diary of Anne Frank का जो दिया गया था वो एनी फ्रैंक ही था। ठीक है, इसका ऑथर। ठीक है, ऑप्शन नंबर बीस का आंसर होगा एनी फ्रैंक। अगला क्वेश्चन सत्ताईस नंबर दिया है, who did middle think would would win the contest. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सत्ताईस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जो कि ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे दिया हुआ है पैगी। ठीक है, याद रखेंगे पैगी। अगला क्वेश्चन अट्ठाईस नंबर दिया है, what risk did the pilot take, यानी कि जो है पायलट का जो है वो क्या रिस्की था। तो दोस्तों इसका आंसर क्या हो जाएगा, अट्ठाईस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, flying the old Dakota Strays into the storm. ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी सही इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन उनतीस नंबर दिया है, what was, what was the immediate reaction of the postman seeing the letter, यानी कि दोस्तों जो लेंचो है ना, लेंचो जो है जब वो लेटर को पढ़ता है तो उसका कैसा रिएक्शन होता है, ठीक है, वो कैसा रिएक्ट, रिएक्ट करती है, करता है। तो इसका आंसर क्या जाएगा, वो हंसता है, यानी कि जो है ले, लेटर का जो, सॉरी लेंचो का जो लेटर पोस्टमैन पढ़ा था तो उसका रिएक्शन क्या था, वो काफ़ी हंसने लगा था। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, देखिए उनतीस का जो ऑप्शन होगा बी सही आंसर होगा, लाफ्ट वुल हार्टली, यानी कि वो जोर जोर से जो है सभी मिलकर हंसने लगा था। ठीक है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन तीस नंबर दिया है, what are a man's obligations in life. तो इसका आंसर हो जाएगा option number C, B both A and B हो जाएगा। तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा, इसको अच्छे से टिक लगा लें। अगला क्वेश्चन इकतीस नंबर दिया है, what does Amanda considered herself. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, एन ऑर्फेन, ठीक है, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला question, the the baker, the baker और the bread seller of those day had a peculiar dress known as. तो इसका आंसर होगा बचवा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि काबाई, ठीक है, ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन तैंतीस नंबर दिया है, in which country tea was drunk first. तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी कि चाइना, ठीक है, इसको अच्छे से आप लोग कॉपी में नोट कर लीजिए। अगला क्वेश्चन चौंतीस नंबर दिया है, what type of man was Griffin. तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ग्रिफिन क्या था, एक ब्रिलियंट साइंटिस्ट था, ठीक है, याद रखेंगे। तो ऑप्शन नंबर जो है इसका चौंतीस का ब्रिलियंट साइंटिस्ट था और लवलेस पर्सन था, ठीक है, तो और ब्रिलियंट साइंटिस्ट और लवलेस पर्सन, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन पैंतीस नंबर दिया गया है, what did the thief use to change every month. तो एवरी मंथ वो क्या करता था, चोर जो है वो एवरी मंथ हर महीना जो है अपना नाम बदलता था, ठीक है। तो इसलिए दोस्तों पैंतीस का क्या होगा, पैंतीस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा his name, वो अपना नाम को ही चेंज करता था। अगला क्वेश्चन छत्तीस नंबर दिया है, who is the writer a triumph of surgery, ठीक है, ट्रम्प ऑफ सर्जरी का जो है राइटर है वो कौन सा है, तो ट्रम्प ऑफ सर्जरी का जो राइटर है वह है जेम्स हैरियट। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। तो आप लोगों ने पढ़ा होगा बच्चा कि जेम्स हैरियट का रिलेटेड, और मैंने बताया था ना कि सभी राइटर का नाम ले याद रख लेना, ठीक है। देखिए ये बार बार पूछा जा रहा है। अगला क्वेश्चन देखिए सैंतीस नंबर दिया गया है कि who was असेबल। तो असेबल क्या है, असेबल क्या है आपको मैं पूछ रहा हूँ, असेबल क्या है, असेबल तो एक सीक्रेट एजेंट था ना, ठीक, जो कि मैक्सवेल को पकड़ने वाला था, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, एक सीक्रेट एजेंट था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन अड़तीस नंबर दिया है, Hoss Danby liked, Hoss Danby liked, उसके बाद इसका आंसर हो जाएगा रीडिंग एक्सपेंसिव बुक, यानी कि जो है हॉस डेनबी को जो है महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण जो है किताबें पढ़ना पसंद था, ठीक है। तो ये ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा, रीडिंग एक्सपेंसिव बुक। अगला क्वेश्चन उनचालीस नंबर दिया है, Mrs Loisel borrowed a dash from Mamman Forster. तो इसका आंसर हो जाएगा उनचालीस का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा ए नेकलेस, ठीक है। एक नेकलेस वाला आप लोग पढ़ा होगा, उसका जो है नेकलेस गुम हो जाता है, तो वो वाला कहानी तो आप लोगों ने पढ़ा होगा। अगला क्वेश्चन चालीस नंबर दिया गया है कि what was Bholi real name. Bholi का जो है रियल नाम क्या है, उसका नाम है सुलेखा। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। दोस्तों इस वीडियो में जो ऑब्जेक्टिव का जो है 40 का 40 क्वेश्चन मैंने आपको बताया है और इसमें से कई सारे क्वेश्चन आप लोगों को पहले से ही आप लोगों को पता होगा और कितने क्वेश्चन आपको पता है मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप ज़रूर बताएंगे। सबसे पहला सवाल आप हमारे स्क्रीन पर देखें तो यहाँ पे दिया गया है कि read the passage given below the and answer any five question, यानी कि दोस्तों यह जो है पैसेज दिया गया है, इस पैसेज को पढ़ते हुए जो है इससे संबंधित जो क्वेश्चन आंसर है उसको आप लोगों को यहाँ पे देखना है, ठीक है। इसका जो प्रश्न है उसको आंसर आपको देने हैं। तो देखिए यहाँ पे मैं एक लाइन पढ़ देता हूँ। यहाँ पे लिखा है the horse is a domesticated one toed hoofed mammal. तो इसको आप लोग जो है ना अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है। चलिए मैं इसका डायरेक्ट आंसर बता देता हूँ। देखिए यहाँ पे सबसे पहला इस पैसेज का आंसर क्वेश्चन दिया गया है कि what is the life span of domestic domesticated horse, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा 25 टू 30 इयर्स, क्योंकि दोस्तों यह जो है ना पहले ही पैराग्राफ में दिया गया है। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए सबसे पहला ही पैराग्राफ में यहाँ पे दिया हुआ है the nature life span of domesticated horse is about 25 and 30 years, ठीक है। तो आप जो है इसका डायरेक्ट सिर्फ लिख देंगे 25 एंड 30 ईयर्स, ठीक है, इसको यही आपका आंसर हो जाएगा। चलिए आगे क्वेश्चन की ओर बढ़े तो यहाँ पे दूसरा नंबर क्वेश्चन दिया गया है कि how can one count a horse age, तो इसका आंसर आपको देने हैं कि one can tell a horse's age from the number of teeth it has, ये आपका आंसर हो गया, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन है why is it not safe to stand behind a horse, तो इसका आंसर आपको देने हैं the only face the only place they can not see is directly behind और right in front for them, therefore it is unsafe to stand behind a horse. तो ये आपका आंसर हो गया, ठीक है। इन सभी क्वेश्चन को आप अपने कॉपी में नोट करते जाएंगे, ठीक है। मैं बार बार कह रहा हूँ कि कॉपी में नोट कर लेना, क्योंकि एग्जाम से पहले ना आप इतना सारा जो है आप तो इधर उधर नहीं खोजोगे ना, इसलिए आप जैसे नोट करेंगे तो वहाँ पे नोट सिर्फ नोट कॉपी आप उल्टा कर देख लेंगे ना, तो आपका पूरी तरह से रिविजन अच्छे से हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, चौथा नंबर दिया गया है how does horses help humans, कहता है मानव की जो है हॉर्सेस जो है किस तरह से मदद करती है, तो बहुत प्रकार से जो है मदद करती है। तो उसका आंसर इस प्रकार आपको लिख देने हैं the horses help human such as serving as means of transportation, source so entertainment E T C, ठीक है। मनोरंजन के लिए भी हॉर्स जो है काफ़ी मदद करता है, ठीक है, और ट्रांसपोर्टेशन के लिए भी काफ़ी मदद करता है। आपने देखा होगा दोस्तों टमटम गाड़ी, ठीक है, टमटम में क्या होता है, हॉर्स रहता है, घोड़ा होता है, जो कि दो चक्के को खींचती है, जिस पर कोई जो है कुछ सामान जो है इधर से उधर वो ले जाया जाता है टमटम के माध्यम से, ठीक है, आपने देखा होगा। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़े।
देखिए पांचवा नंबर क्वेश्चन दिया गया है कि find out the antonyms of indirectly from the given passage, यानी कि इनडायरेक्टली का जो है अपोजिट वर्ड, यानी कि जो है विपरीत शब्द यहाँ पे ढूंढना है। तो इनडायरेक्टली का क्या होता है, डायरेक्टली, तो इसका डायरेक्टली आंसर लिख क्या देंगे, डायरेक्टली लिख देंगे, जो कि मैंने पैसेज में पढ़ा हुआ है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, लिखा है make meaningful sentence with the giving word, यानी कि दोस्तों यहाँ पे जो है ना दो वाक्य, दो शब्द दिए गए हैं, इसको जो है आपको वाक्य बनाना है, ठीक है। तो यहाँ पे पहला दिया है इंटरटेनमेंट, तो इंटरटेनमेंट का वाक्य बनाएंगे, a cinema is a place of entertainment, ये हो गया। और दूसरा दिया है प्रिवेंट्स, तो प्रिवेंट का लिखेंगे good watch prevents miss, misfortune, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा, इसी को जो है आप लोग अच्छे से रट लेंगे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे दिया है कंप्लीट द सेंटेंस, यानी कि दोस्तों यहाँ पे ना यह सेंटेंस दिया गया है the horse is the domesticated, तो इसको ना आप लोग ढूंढ कर जो है यहाँ पे फिल करना है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे पूरी तरह से ढूंढ कर जो है आपका आंसर यहाँ पे निकाल दिया हूँ। तो इसका देखिए क्या लिखेंगे, the horse is a domesticated one toed hoof mammal, ठीक है। तो यहाँ तक आप लिख देंगे, ठीक है। उसके बाद दूसरा यहाँ पे दिया है one can tell horses age, तो इसका आंसर आगे लिखेंगे from the number of teeth it has, तो इस तरह से आपको जहाँ तक पूरी तरह से कंप्लीट कर देनी है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन जो है आपका राइटिंग से यहाँ पे दिया गया है, जिसमें कि यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है attempt any two, attempt any two in about 80 and 100 question 10 is compulsory, यानी कि यहाँ पे देखिए दोस्तों यहाँ पे कह रहा है कि इसमें जो है ना तीन क्वेश्चन दिए गए हैं, तीनों में से मात्र दो ही सवाल का जवाब देना है, जिसमें कि आपका जो है दो अनिवार्य है, ठीक है। तो देखिए दसवां नंबर जो है वो पूरी तरह से अनिवार्य है, आठ और नौ जो है इनमें, इनमें से जो है कोई एक आपको लिखना है। मैं जो है पूरी, अ, सभी का मैंने आंसर आप लोगों को बताया हूँ, इन सभी को आप लोग अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, क्यों अथवा में आप, अ, पड़े रहेंगे, आपको सारे तैयारी करनी है, ठीक है। चलिए देखिए यहाँ पे आठवां नंबर क्वेश्चन दिया गया है, write a letter to younger brother describing him a importance of time, यानी कहता है अपने यंगर ब्रदर को एक लेटर लिखो जिसमें कि, अ, टाइम का महत्व यानी कि समय के महत्व के बारे में उसे बताओ, ठीक है। तो चलिए लेटर किस तरह से लिखेंगे, यहाँ पे ध्यानपूर्वक मेरी बातों को सुनिएगा और इसको अच्छे से देखते जाएंगे, ठीक है। इसको कॉपी में नोट करते जाएं। देखिए सबसे पहले क्या लिखेंगे, जहां से आप लेटर लिख रहे हैं, जैसे कि यहाँ पे हमने यहाँ पे एड्रेस लिखा है रांची, ठीक है, रांची जगह पे मैंने लिखा है। अगर आप एग्जाम हॉल से लिख रहे हैं तो यहाँ पे इस जगह पे आपको एग्जाम हॉल लिख देना है और कौन सा डेट पे लिख रहे हैं वो आपको यहाँ पे डेट बता देना है, या कि आज का डेट मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। तो उसके बाद लिखेंगे डियर जावेद, तो आपको यहाँ पे जो है अपना फ्रेंड लॉन्ग, यंगर ब्रदर का नाम लिख देना है। उसके बाद आगे लिख देना है I got your letter, I come to know that you were among the top 10, God will crown you will you white greater success in the future, perhaps you still do not use much of the time in studies, I am telling this because I know you your capability.
You can be first in your class and will always be at the top level of anything concerned, but for this you have to labour hard. As we sow so we reap. This is this is the time in which you have to sow as much as you can so that when you reap you will have the described result. Time and tells with wait for one one no one, so do not waste your time in anything impropriety. It is time which turned metal into gold and or iron. Please tell me you, uh, please tell me now how you are using the best of your time. इस तरह से जो है आपको यहाँ पे बीच में परिभाषा लिख देने हैं। उसके बाद दोस्तों आपको कोने में जो है यहाँ पे लिखना है योर एल्डर ब्रदर, जैसे कि मैंने आपका यहाँ पे जो है मैंने अपना नाम यहाँ पे लिखा हुआ है कविराज, इसी तरह से आपको अपना नाम लिख देना है। उसके बाद इस जगह जो है आपको यहाँ पे अपना एड्रेस भर देने हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको अपना एड्रेस लिख देंगे, ठीक है। आप यहाँ तक समझ गए किस तरह से आपको जो है लेटर लिखने हैं। आगे देखिए यहाँ पे जो एक सवाल आपका 9 नंबर दिया गया है, write an application to the headmaster of your school asking him to make book available in the school library. यानी कि दोस्तों यहाँ पे ये कह रहा है कि आप अपने प्रधानाध्यापक को जो है यानी कि हेडमास्टर को जो है एक आवेदन पत्र लिखिए जिसमें कि आपके स्कूल की जो लाइब्रेरी है उसमें और सारे जो है बुक व्यवस्था करने की यहाँ पे मांग संबंध के बारे में लिखना है, ठीक है। चलिए इसको हम कैसे लिखेंगे, सबसे पहले यहाँ पे ध्यान दीजिए, ढांचा आपको यहाँ पे समझना है। सबसे पहले आप यहाँ देखिए, सबसे पहले आपको लिखना है टू द हेडमास्टर, उसके बाद अपना योर स्कूल नाम। यहाँ पे देखिए मैंने जो है यहाँ पे सिर्फ योर स्कूल नाम दिया है, तो यहाँ पे अपना अपना स्कूल का नाम लिखेंगे। उसके बाद लिखेंगे subject request for availability of books in the library, ठीक है। उसके बाद आगे लिखेंगे sir With due respect and humble uh, humble submission, I beg to state that I am studying in class 10 at your school. I want to get a book of English grammar from the school library. I have no get it as it. I am feeling that the school library does not have subs and number of this book. I therefore respect you get more copies of such books in the school library. Thank you. उसके बाद आपको यहाँ पे कोने में लिख देने हैं योर फेथफुल, ठीक है। यहाँ पे आपको क्या लिखने हैं, योर फेथफुल लिख देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है ना आपका जो है क्लास कौन सा है, आपका यहाँ पे क्लास भर देने हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे रोल नंबर लिख देने हैं, ठीक है। यहाँ तक जो आपको फिल करना है, जो कि यहाँ पे, यहाँ पे देख सकते हो दूसरे पेज में यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। इसको यहाँ पे आपको लिख देना है, ठीक है। चलिए इसको अच्छे से समझ गए, इसको आप लोग कॉपी में नोट करते जाइएगा, ठीक है। चलिए आगे क्वेश्चन यहाँ पे देखिए 10वां नंबर जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये जो है अनिवार्य है, आपको अच्छे से इसको जो है तैयार करनी है।
देखिए यहाँ पे क्वेश्चन ये दिया गया है, write a paragraph on the happiest day in your life, यानी कि आपके जो है लाइफ में हैप्पीएस्ट डे के बारे में आपको पैराग्राफ लिखना है, निबंध लिखना है, संबंध बताना है। ठीक है, चलिए इसको हम कैसे यहाँ पे लिखेंगे ध्यान दीजिएगा और इसको अच्छे से आप लोग कॉपी में नोट करते जाएं, इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा। ठीक है, सबसे पहले लिखेंगे shall I ever forget the day which brought my fortune. ठीक है, यहाँ पे फॉर्च्यून है। उसके बाद यहाँ लिख-, आगे लिखना है the memory of the happiest day in my life is still fresh in my mind. When I work woke up when I woke up in the morning I could not expect accept that it would be a lucky day as I look a glance at the newspaper laying on the table. I found to my surprise that I had won the first prize in the lottery. My mother embraced longingly as announced as announced the news. I was seventh I was seventh heaven with excitement. It was a stroke of luck and I had become rich in a moment. I would not read have I would spend that hug amount of money. I was lost in a world of dream. इस तरीके से जो है आपको the happiest day of life के बारे में लिख देने हैं। ठीक है, यहाँ तक समझ गए, इसको आप कॉपी में नोट कर लीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन आपका देखिए, यहाँ ग्रामर से लिया गया है, जिसमें कि यहाँ पे दिया गया है fill in the blanks which, uh, with suitable modals given below, यानी कि यहाँ पे जो है तीन जो सवाल दिए गए ना, इसमें आपको मॉडल भरना है, माइट, कुड और मे। मैंने यहाँ पे पहले ही भर चुका है। My sister could dance when she was five. दूसरा हम देना है मे गॉड ब्लेस यू। तीसरा हम देना है Amar worked hard so that he might pass. ठीक है, इसको अच्छे से याद रखेंगे। ठीक है, इसको अच्छे से आप लोग जो है कर लीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे दिया गया है, बारहवां नंबर दिया गया है कि transform the following sentence as directed. तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे जो डायरेक्शन दिया जा रहा है ना, जो निर्देश दिया जा रहा है, उसके अनुरूप जो है ये स-, वाक्य को जो है बदलना है। तो सबसे पहला देखिए बारह का ए नंबर दिया है कि Anita is too lazy to write, यानी कि इसको जो है रिमूव टू में बदलना है। तो रिमूव टू में कैसे लिखेंगे, Anita is too Anita is so lazy that she can not write, यानी कहता है अनीता जो है बहुत दम, अ, लेजी है, वह जो है नहीं लिख सकता है। ठीक है, तो इसको यहाँ पे नहीं लिख सकती है, इस प्रकार से आपको रिमूव टू में बदल देना है। दूसरा जो है बी नंबर दिया है कि who is not afraid of death, तो इसको जो है इन टू असर्टिव में लिख देना है, यानी सकारात्मक में लिखना है। तो आपको किस तरह लिखेंगे, हु इज़ नॉट का क्या होता है, एवरी वन होता है, तो एवरी वन लिखेंगे। उसके बाद वर्ब का पहला रूप में एम is are का लिखेंगे, या कि क्या था सहायक क्रिया में एम is are था ना, लिखेंगे every one is afraid of death, इस तरह से हो गया, ठीक है। उसके बाद दोस्तों सी नंबर दिया है कि Radha said to me please help me to lift the box, तो इसको जो है इनडायरेक्ट स्पीच में बदलना है। तो इनडायरेक्ट स्पीच में किस तरह से बदलेंगे, Radha respect, uh, request me you help me lift the box, तो ये हो गया, ठीक है। इस प्रकार से जो है ये 12 का भी आंसर हमने आप लोगों को बता दिया है, इसको अच्छे से आप लोग कर लीजिएगा। और साथ ही दोस्तों remove to, passive voice, active voice और डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच, इस सभी ग्रामर को आप लोग अच्छे से रिवीजन कर लीजिएगा, क्योंकि इस बार बोर्ड की परीक्षा में पूछे जाएंगे और बार बार पूछे जाते हैं। इसलिए मैं कहता हूं कि ग्रामर वाला जितना भी है ना, रिमूव टू हो गया, वॉइस हो गया और स्पीच हो गया, इनडायरेक्ट स्पीच, नरेशन, ये सभी को आप लोगों को अच्छे से तैयार कर लेने हैं, ठीक है। चलिए अगला सवाल जो है लिटरेचर से है, यानी कि छोटा जो पतला वाला किताब है ना, उससे यहाँ पे दिया गया है, जो कि पोएम है। देखिए यहाँ पे पहला, अ, 13 नंबर दिया है, read the extract given below and answer the question that follow. तो यहाँ पे देखिए दिया गया है I am an orphan roaming the street, I patters of dust with my husband bare feet, the silence is golden, the freedom is sweet. तो ये जो है पोएम जो दिया गया है इसको आप लोग अच्छे से पढ़ेंगे। यह जो पोएम है ना, यह किसका है, यह पोएम अमंडा का यहाँ पे दिया गया है, अमंडा से ये लिया गया है, ठीक है। तो देखिए आगे, आगे यहाँ पे देखिए क्वेश्चन क्या है कि name the poem from where this extract has been taken. कहता है यह जो पोएम है किस शीर्षक से ली गई है। तो दोस्तों इसका शीर्षक क्या है, तो इसका पोएम का कविता का नाम है अमंडा, तो यहाँ पे अमंडा लिख देंगे, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन दिया है कि who has written this line. कहता है कि यह जो पंक्ति है ना ये किसने लिखा है, तो इसका राइटर का नाम क्या है, रोबिन क्लेन। तो यहाँ पे लिख देंगे रोबिन क्लेन राइटर, ठीक है, इसी तरह से लिखेंगे। उसके बाद तीसरा सवाल है व्हाट इज शी डूइंग। कहता है वह क्या कर रही है, तो वह क्या कर रही है, वह डिजाइन बना रही है, किसके साथ में, तो यहाँ पे आपको लिख देना है she makes design with his bare feet on the soft dust, ठीक है, यहाँ तक आपको आंसर लिख देने हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे दिया है attempt any two with limit 40 to 50 word, यानी कहता है यहाँ पे 40 से 50 शब्दों में आपको जो है यहाँ पे बनाने हैं, आंसर देने हैं, जिसमें कि प्रत्येक सवाल जो है ना आपको 3 अंक का दिया जाएगा, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि 14 नंबर जो सवाल है इसमें ये पूछा जा रहा है कि वाई वाज लेंचो एंग्री। कहता है लेंचो जो है क्यों गुस्साया हुआ है, तो लेंचो क्यों गुस्साया है, तो आपको आंसर यहाँ पे देने हैं। आपने पढ़ा होगा लेंचो के बारे में, ए लेटर टू गॉड वाला चैप्टर्स का, ठीक है। तो वहाँ पे ये क्वेश्चन है ना, ये तो, अ, चैप्टर जो है काफ़ी इंटरेस्टिंग भी है और मैंने आपको पहले ब-, पढ़ाया हुआ था। तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन जो दिया गया था कि वाई वाज लेंचो एंग्री, तो यहाँ पे आपको आंसर देने हैं Lencho was angry when he counted the money, यानी कि जब वो पैसा गिन रहा था ना तभी उसको वो जो है काफ़ी गुस्सा आ गया था, ठीक है। तो ये आंसर हो गया, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे दिया गया है who is Wanda seen a different by the other girl. कहता है वांडा जो है अ, अन्य लड़की के तुलना में वो क्यों अलग है, तो इसको कैसे अलग है ये आपको यहाँ पे पूछा गया है। तो आंसर इस प्रकार देना है कि Wanda is a poor and shy girl. कहता है वांडा जो है एक गरीब लड़की और एक शर्मीली लड़की है। Her name Petronski sound funny to other girl. कहता है कि उसका नाम जो है पेट्रोन्स्की है, जो कि सुनने में, जो कि, अ, ध्वनि में जो है अदर लड़की से जो है काफ़ी, अ, मजाकिया है, फनी है। Wanda is always sense to her fade blue shabby dress, but she shy, but she say he has 100 dresses, beautiful dresses at home. यानी कि वो हमेशा कहती रहती है, वो जो है ना अलग-अलग डिज़ाइन का जो है ना कपड़ा पहनती है, ड्रेस पहनती है, और वो सबसे कहती है कि मेरे पास जो है ना 100 जोड़ी जो है, अ, एकदम सुंदर सुंदर जो है ड्रेस घर में है पड़ा हुआ है। उसके बाद आगे लिखना है other girls, uh, specially Peggy make fun of her, they test her, they ask her about her dresses, shop, shoes E T C. तो इस तरीके से जो है आपको बताने हैं कि अमांडा जो है अदर गर्ल्स से काफ़ी भिन्न है, अलग है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, 16 नंबर दिया है what was Valli favourite pastime. कहता है वैलीज का जो है, अ, फेवरेट जो है पास टाइम क्या है। तो यहाँ पे आपको आंसर देना है कि वैलीज फेवरेट पास टाइम, ठीक है, यहाँ पे पास टाइम हो गया, यहाँ पे पी होगा। तो pastime was standing in the front doorway of her house and watching what was happening in the street outside. यानी कि दोस्तों यहाँ पे ये कह रहा है ना कि वैली जो है अपने घर के दरवाजे के पास हमेशा झांकते रहता है और आते जाते हुए बस को जो है देखते रहता है और उसमें सवारी को देखता है। तो यही उसका जो है फेवरेट पास टाइम है, ठीक है। इसको इस तरह से जो है आपको आंसर लिख देने हैं, ठीक है। चलिए अगला सवाल यहाँ पे 17 नंबर दिया गया है why does the poet want to turn and live with animal. कहता है क्या कवि, कवि जो है, कवि जो है वो जो है एनिमल, एनिमल के साथ क्यों रहना चाहता है, ठीक है, मानव को छोड़कर एनिमल के साथ क्यों रहना चाहता है। तो अब यहाँ पे आपको लिखने हैं कि the poet the poet talk about animal with love and affection. He say that he has found the animal very faithful and safe content. They do not complain of their condition, they do not whip
for their sins. In short they are not like the human being. कहता है कि वह जो कवि जो है ह्यूमन बीइंग को पसंद नहीं कर रहा है, वो जो है जानवरों के साथ में रहना पसंद करता है। ठीक है, चलिए आगे इस प्रकार ये आंसर हो गया। चलिए आगे देखते हैं। 18 नंबर क्वेश्चन जो है यहाँ पे देखें तो यहाँ पे ये क्वेश्चन दिया गया है एटम एनी वन। कहता है कि यहाँ पे दो जो क्वेश्चन दिया है ना 18 19, इनमें से एक आपको सिर्फ बनाना है जिसमें कि आपका जो है मार्क्स जो है 5 अंक दिया गया है, जो कि आपको 80 से 100 शब्दों में आप लोगों को जो है आंसर लिखने हैं। ठीक है, चलिए तो यहाँ पे देखिए 18 नंबर क्वेश्चन दिया गया है who was Hoss Danby and what kind of person was he. तो इसका आंसर देना है Hoss Danby was about 15 years old and unmarried man. He was now as a good and honest citizen. He was a successful lockmaker. He suffered from attack of hay fever in summer. He was a book lover. To get rare and expensive book he used to rob a safe every year. तो इस तरीके से 18 नंबर का आंसर हो चुका है। चलिए अगला सवाल जो है 19 नंबर है, जो कि इस मॉडल सेट का लास्ट क्वेश्चन है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे सवाल दिया गया है who is Mister Pumphrey responsible for Tricki elements. ठीक है, यानी कि यहाँ पे जो है जब ट्रिकी जो है बीमार हो जाता है उसके देख रेख में जो है ये कैसे जो है इसका रिस्पॉन्सिबल यानी कि जो है उसका रिस्पॉन्सिबल लेता है। ठीक है, तो चलिए इसका आंसर इस प्रकार लेना है। In fact, in fact Mister Pumphrey has a great love for Tricki, यानी कि जो है बहुत महानतापूर्वक जो है मिस्टर पंपेरी जो है ट्रिकी से प्रेम करता है। हर डॉग, प्रेम मिस्टर ट्रिकी क्या है, ट्रिकी कौन है, उसकी डॉग है, कुत्ता है। ठीक है, चलिए उसका पेट है। आगे यहाँ पे आगे लिखना है किसी does not treat it as an animal, she treat it as a human being like her own child. This fact is seen in Tricki's belongings, food and Mr. Pumphrey's worry for it illness. Tricki has been given every sort of luxury but no work. It has separate bed, separate bowls. It has become very fat, यानी कि वह जो है बहुत ज़्यादा मोटा हो, हो रहा था। It is all due to Miss, uh, Missus Pumphrey's given is extra food like malt, chocolate, Horlicks, etc. The result is that Tricki fell ill because it has no exercise. Mr. Pumphrey is worried are great. She called Mr. Herriot, a veterinary surgeon, He take Tricki to his surgery, he does not give any medicinal treatment to Tricki but he regulated it diet and given sorry give it physical exercise, Tricki is all right again. यानी कि डॉक्टर ये कह रहा है कि खाना वाना छोड़कर अगर उसे एक्सरसाइज कराया जाए तो वो फिर से जो है यानी कि जो है दैनिक एक्सरसाइज कराया जाए तो वो जो है फिर से ठीक हो सकता है। ठीक है, यहाँ पे वो डॉक्टर कह रहा है मिस्टर पंपरी को ट्रिकी के बारे में। ठीक है, तो दोस्तों इस वीडियो में जो है मैंने आप लोगों को जो है 19 के 19 क्वेश्चन का जो है टोटल का टोटल जो है कंप्लीट सॉल्यूशन आप लोगों को बताया है। इन सभी आंसर को जो है आप अपने कॉपी में नोट करते जाइए और साथ ही दोस्तों अगर आप वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर करते जाइएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।